नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, बिहार का शिक्षा विभाग एक बार फिर से चर्चा में बना हुआ है। आपको मालूम है कि सरकार ने शिक्षकों के लिए कई बड़े-बड़े बदलाव भी किए हैं, चाहे वो बदलाव Transfer Posting से जुड़ा हुआ हो या फिर वो बदलाव छुट्टियों से जुड़ा हुआ हो या फिर वो बदलाव वेतन विवाद से जुड़ा हुआ हो। देखिए, आपने ये भी देखा था कि बीते दिन शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव S.Siddharth ने भी बड़ी-बड़ी बातें कही थी। तो आज हम इसी मुद्दे पर सीधी बातचीत करेंगे सीनियर जर्नलिस्ट अरुण पांडे जी से। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बातचीत जी।
धन्यवाद आपको भी।
अरुण जी, सबसे पहले तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि बीते दिन आपने भी देखा था कि S.Siddharth ने कई बड़े-बड़े ऐलान कर दिए थे। सबसे पहले तो हम आपसे जानना चाहेंगे क्या कुछ कह रहे थे S.Siddharth?
नहीं, अब तो कह कुछ रहे थे इससे ज़्यादा किए क्या है ये ना चर्चा कीजिए।
जी।
इसलिए कि जो सी S.Siddharth ने कहा वो सबको इम्प्लीमेंट करना शुरू कर दिया है। ये वर्ष 2024 अब विदा हो रहा है, ये अंतिम महीना है। अब पूरा ये 2024 का जो वर्ष रहा है, बिहार के 5 लाख से अधिक शिक्षक जो राज्य के 75,000 से अधिक सरकारी स्कूल हैं पढ़ा रहे हैं, वो दर्द ज़्यादा महसूस किए हैं। वो विभाग के आदेश से, विभाग के एटीट्यूड से, और प्रारंभ में यदि आप फरवरी से ही शुरू करेंगे तो स्कूल की टाइमिंग से ये ज़्यादा पेन शुरू हुआ। स्कूल की टाइमिंग तत्कालीन ACS के के पाठक ने मनमाने तरीके से कई ऐसे आदेश दिए शिक्षा में सुधार के नाम पर। सुधार अपेक्षित है, जनता भी इसको सपोर्ट करती है। खासकर के के पाठक ने जब शिक्षकों को स्कूल में समय से आने और समय से जाने के लिए जो कुछ किया, उसकी इतनी सराह सराहना मिली कि वही कारण था कि जब शिक्षकों की नियुक्ति दो चरणों में बीपीएससी से शिक्षक की नियुक्ति हुई तो एक रिफ्लेक्शन वो जनता का वो भाव था कि के के पाठक देखिए कोई अधिकारी आए और पूरा कमिटमेंट से काम करे तो कैसे सुधारा जा सकता है।
हम्म, बिल्कुल।
लेकिन लगे हाथ इतने सारे आदेश हुए, उसमें शिक्षा के अधिकार के नाम पर इतनी पढ़ाई होनी चाहिए। आज तो वही विभाग है और सिर्फ ACS बदल गया।
हम्म,
तो जो बात आपने कही कि S.Siddharth ने शिक्षकों को विश्वास में लेने के लिए शिक्षक निष्ठा से पढ़ाएंगे, आज स्कूल में शिक्षक ही पढ़ाएंगे, हेडमास्टर स्कूल का संचालन करेंगे।
हम्म,
अब मुझे लगता है कि ये भरोसे के साथ S.Siddharth जो अभी ACS हैं, शिक्षकों का विश्वास भरसक जीतने की कोशिश की है और पिछले दिन दिल की बात जो उनका एक शनिवार का कार्यक्रम होता है, जितनी बात वो कहते रहे हैं सबको दोहराते रहे, नहीं अब तो करना शुरू किया। एक दिसंबर से स्कूल की टाइमिंग बदल गई, अब वो साढ़े नौ से चार क्लास हो गया, सारे शिक्षक गदगद हैं।
बिल्कुल। हम्म।
दक्ष क्लास जो हुआ करता था,
हम्म।
सुनने में अच्छा लगता है कि गरीब बच्चों के लिए विशेष पढ़ाई हो, लेकिन वो पढ़ने वाला तैयार हो, पढ़ाने वाला भी मनोयोग से पढ़ावे, खाना पूर्ति हो रही थी।
हम्म।
अब उसको भी ख़त्म कर दिया एक तारीख से। एक रूटीन आया, साढ़े नौ से चार बजे तक उसमें दक्ष क्लास खत्म हो गया।
जी।
शिक्षकों ने इसको भी सराहा और कहा कि जो कमज़ोर लड़के हैं उनको आप क्लास में आगे बैठाइए और तेज विद्यार्थी को भी एक एक सोच इसको मैं कह रहा हूँ, ये व्यवहारिक सोच भी है।
हम्म।
एक बड़ा सुधार ही हुआ। स्कूल की टाइमिंग अटेंडेंस के लिए एक बात यहीं पर खलती है, वो ये कि अधिसंख्य शिक्षक, ठीक ही कहा है, मैं सहमत हूँ A C S S Siddharth की इस बात से कि एक परसेंट ही बीसफुल डिफॉल्टर टीचर है, जो हमने नियम कायदा सब कुछ लागू।
हम्म हम्म। हम्म। एक परसेंट ही डिफॉल्टर टीचर्स हैं।
हाँ, एक परसेंट, निन्यानवे परसेंट डेडिकेटेड टीचर हैं जिनको नौकरी मिली है, जो शिक्षक हैं वो पढ़ाना चाहते हैं।
जी। हम्म।
अब भला बीपीएससी से जो बहाल शिक्षक हैं वो तो अपनी <coughs> योग्यता और मेधा पर आए हैं, उसमें पच्चीस हजार शिक्षक बिहार से बाहर के भी आए हैं।
हम्म।
अब इस सब के लिए जो आज वो स्कूल में गए हैं तो पढ़ा रहे हैं। देखिए ये जो खास करके वैसे शिक्षक जो शिक्षा मित्र के रूप में बहाल हुए, घर में नौकरी हो गई, गांव में नौकरी हो गई, गांव के करीब नौकरी हो गई, इस परेशानी उन्हीं लोगों से ज़्यादा हो रही है जो घर के नौकरी करने वाले आज भी वो सुधरने को तैयार नहीं है।
बिल्कुल। हम्म।
मुझे तो कोई स्कूल से ये मालूम भी हो रहा है कि उस गांव की प्रधानाध्यापिका प्रभारी प्रधानाध्यापिका है, स्कूल नहीं आती है, रजिस्टर उसके घर हाजिर बनाने के लिए जाती है।
अच्छा, वो स्कूल नहीं आती है, रजिस्टर उनके घर पर पहुंच जाता है।
हाँ, हाँ। और उनके हस्बैंड स्कूल में आके संचालन करते हैं और जब कोई इंस्पेक्शन की बात होती है ना तो वो आकर के दर्शन देती हैं, फिर ये चल रहा है।
जी।
तो ऐसे भी हैं अभी भी।
हम्म।
ये दो टाइम की जो हाजिरी, एक दिन मैंने थोड़ा सा तंज में ही कहा था कि शिक्षकों की अब दो बार मुंह दिखाई होगी।
हम्म। बिल्कुल।
विभाग के साथ चारा क्या था?
हम्म।
आप सेल्फी के साथ, फोटो के साथ, स्कूल के परिसर के साथ, हाँ फोटो के साथ आपको हाजिरी लगानी है, जाते वक्त भी लगानी है।
परिसर की भी फोटो आपको लगानी होगी। जी। हम्म।
कहीं कहीं अभी देखिए जमुई जिले में, कई जिलों में इंस्पेक्शन में ये बात आई कि अब ये शिक्षक भी जो विशफुल डिफॉल्टर हैं, जो सचमुच में पढ़ाने से ज़्यादा दूसरे काम में इंटरेस्ट लेने वाले हैं, वो मोबाइल ही स्कूल में रख देते हैं और दूसरा टीचर उनके लिए वो मोबाइल ऑपरेट करता है।
हम्म।
बहुत सारा तो टीचर ऐसा है, ऐसे भी एक हेड मिस्ट्रेस से बता रही थी कि क्या करें।
जी।
अब वो टीचर
ये खबर जमुई से आई है कि वहां पर ये खेल चल रहा है।
हाँ, तो एक नवादा जिले से टीचर आई कि एक टीचर ऐसा है जो स्कूल में वो, वो हेडमिस्ट्रेस के ही मोबाइल से वो हाजिरी बना देता है।
जी। हम्म हम्म। हम्म।
आया, हाजिरी बना लिया और उसके बाद जाने वक्त कहता है कि भाई आप हमारा हाजिरी वहीं से डिपार्चर कर दीजिए।
हम्म।
अब स्कूल में जब बाहर के रहने वाला कोई जो टीचर, हेडमास्टर या प्रभारी है, वो क्या करेगा?
क्या करते हैं, बिल्कुल।
उसके लिए जहाँ व्यवहारिक कठिनाई है तो अब इसके लिए मैं फिर बराबर कहूँ कैसे शिक्षकों की खबर के लिए स्पेशल जो इंस्पेक्शन होता है, औचक निरीक्षण होता है, तभी पकड़े जाएंगे।
हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
उस हेडमास्टर से लाचारी हो, कैसे बाहर का करने वाला है, वो कहाँ से रिपोर्ट करेगा?
हम्म।
तो ये है भी, लेकिन एक परसेंट वैसे टीचर हैं, उसके लिए कहा भी है।
एक परसेंट वैसे टीचर्स हैं।
हाँ।
हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे, आपने सुना होगा कि बीते दिन S. Siddharth ने transfer posting को लेकर भी बहुत कुछ कहा था अरुण जी।
नहीं देखिए, वो तो कह ही दिया, सात कैटेगरी अभी बनाई है कि भाई टोटलिटी में ट्रांसफ़र पॉलिसी जो है, transfer posting की पॉलिसी भले ही रद्द हो गई हो, लेकिन शिक्षकों की एक पॉपुलर मांग थी और शिक्षक ट्रांसफ़र चाहते थे, कभी विरोध नहीं किए थे।
जी। हम्म।
विरोध करने वाले वही शिक्षक हैं जो घर और गांव में आज भी नौकरी कर रहे हैं।
लेकिन घर के नजदीक पोस्टिंग चाहते
लेकिन हाँ हाँ, लेकिन घर के नहीं कहा भी है, आज S.Siddharth ने कहा है कि हमारी जो पॉलिसी अभी हम जो ऑर्डर लेकर आए हैं, जो सात कैटेगरी के शिक्षक असाध्य रोग, गंभीर रोग, घर से दूर जो लोग हैं, ऐसे लोग पति पत्नी को एक साथ वाला जो एक जगह करना है उसके लिए, अब तो सबको विकलांग शिक्षकों के लिए अब सबका भी आवेदन का प्रारूप सामने आ गया है, सब लोग आवेदन कर रहे हैं, पंद्रह दिसंबर तक आवेदन लिए जाएंगे।
बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और ये सिद्धार्थ ने कहा है कि मेरी भी सदीक्ष मेरी भी इच्छा यही है कि शिक्षक को ऐच्छिक हम स्थानांतरण करें, हाँ, घर के नज़दीक करें।
हम्म, और घर के नजदीक ही पोस्टिंग दें।
अब वो क्या घर में इस जहाँ घर में ही घर से बैठ के पढ़ाई थोड़े होगी, स्कूल में तो जाना होगा, तो जहाँ रहने वाले हैं वहाँ घर के समीप पोस्टिंग हो जाएगी।
जी। जी। बिल्कुल। हम्म।
विभाग ने बिल्कुल एक बहुत लचीला, आप कहिए कि के के पाठक के अधिसंख्य आदेश को, निर्देश को उलट ही दिया गया, एक तरह से कहिए विलोपित और निरस्त किया जा रहा है।
हम्म। बिल्कुल।
और ये करके जो एक एटीट्यूड है, अब देखिए त्रैमासिक परीक्षा, पहले मासिक परीक्षा हो रही थी, कहा नहीं त्रैमासिक परीक्षा होगी।
हम्म। हम्म, हम्म।
फिर अभी नौ दिसंबर से एक लाख सैंतालीस हज़ार शिक्षकों की जो काउंसलिंग होगी, तो पूरे बिहार में जो अभी वन टू फाइव के स्कूल्स हैं running without headmaster for many years, अब वो सारे जगह अड़तीस हज़ार वो प्रधान शिक्षक मिल जाएंगे उस स्कूल को।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
छः हज़ार हेडमास्टर का भी चयन हो गया, उनकी काउंसलिंग हो रही है।
हम्म।
तीसरे चरण में जो बीपीएससी से बहाल शिक्षक हैं उनकी काउंसलिंग हो रही है।
बिल्कुल।
और दूसरे चरण में जो नियोजित शिक्षक सक्षमता परीक्षा दे रहे हैं उनकी लिए एक लाख सैंतालीस हज़ार शिक्षक हैं। पहले बताइए, नौ दिसंबर से पूरे महीने में नेचुरल है कि सारे लोगों की, और जो इस सरकार का अभी अप्रोच है कि हम सबको उनके घर के समीप करें, पढ़ावें।
हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल जी।
और बार बार इस सिद्धांत कह रहे हैं कि भाई पढ़ाएंगे शिक्षक की तो पूरी निष्ठा से पढ़ावें और उनकी कठिनाई के पीछे सरकार उनके सॉल्व करने के लिए बैठी है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल जी।
तो ये जो एक बड़ा बदलाव आया है मैं मानता हूँ। और मैं पहले भी आपसे अपने Live Cities के सारे व्यूअर्स इससे अवगत हैं, शिक्षकों की समस्याओं को खासकर हम लोगों ने जितना उठाया है, उनके दर्द को समझा है।
हम्म।
और मैं, मैं हमेशा कहता हूँ, शिक्षकों के प्रति माइंडसेट सरकार को मैं हमेशा कहा करता था, वो माइंडसेट में अब बदलाव दिख रहा है।
जी। माइंडसेट में बदलाव दिख रहा है आपने।
हाँ बिल्कुल, अब ये शिक्षक ब्रेन ड्रेन करने वाला ये तबका है, आप इसको सम्मान नहीं दीजिएगा पूरे उसको, तभी पूरी निष्ठा से मैं हमेशा कहता हूँ कि डॉक्टर से और टीचर से डंडे के बल पर थोड़े पढ़ाई होगी।
जी। जी। हम्म। हम्म।
तो एक अब दौर आ गया है और जो भी कुछ अब ये सिद्धार्थ ने एक अपनी सहृदयता दिखाई है, एक अधिकारी को इसी एटीट्यूड से चलना चाहिए।
हम्म। इसी एटीट्यूड से चलना चाहिए। आपने ये भी देखा होगा कि वेतन विवाद को लेकर भी उन्होंने बहुत कुछ कह दिया है।
देखिए, वेतन रोकने के वो सख्त, अब उनका व्यू पॉइंट है वेतन रोकना, देखिए तो बृहद दंड माना जाता है, किसी का वेतन रोक दिए और उसके बाद अब दस पंद्रह हजार ऐसे शिक्षकों के वेतन रोके गए हैं।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
एक दिन अब वो लेट आया तो वेतन रोका जाएगा, अब लेट आया तीन दिन तो
अटेंडेंस बन नहीं पाया ऑनलाइन तो भी वेतन में कटौती हो गई।
देखिए उससे अठारह हजार ऐसे टीचर थे, तो विभाग ने कहा है कि नहीं सबको हम सॉर्ट आउट करेंगे, एक एपलेट कोर्ट, वो एपलेट प्राधिकार भी बना रहे हैं।
जी। जी। और एक अथॉरिटी बनाएँगे।
हाँ उसी को कह रहे हैं कि और उसमें उसमें लोग करेंगे उसकी समीक्षा करके सबकी छूट कह तो दिया कि चार दिन लेट होने पर एक दिन का सीएल कटेगा, वेतन नहीं कटेगा।
जी, जी, हम्म।
पहले तो वो सारे अधिकारी जो नीचे के हैं ना, वो स्कूल में शिक्षकों का इसी नाम पर दोहन कर रहे हैं, गए इंस्पेक्शन में और कोई कमी पाई तो कहा वेतन रोक दो।
जी, जी, जी। हम्म। बिल्कुल।
अरे वेतन रोकना तो बृहत दंड है, वो वेतन ही के लिए आदमी काम करता है। अब वेतन रोकने के बाद उसके भुगतान के लिए पैसे लिए जाते हैं, ये आम शिकायत है।
हम्म। हम्म।
आज सचमुच में विभाग को और S. Siddharth को नीचे लेवल पर, प्रखंड लेवल पर बहुत जगह ये शिकायत मिल रही है कि बीपीओ के लिए, खासकर जो प्रखंड के शिक्षा पदाधिकारी होते हैं उनके लिए ये शोषण और कमाई का जो इसको रोकिए आप।
हम्म।
और उनसे जो अभी सब कुछ विभाग का अनुदेश है।
बिल्कुल, बिल्कुल। आपने ये भी देखा होगा कि फर्जी शिक्षकों को लेकर भी S. Siddharth ने बिल्कुल साफ-साफ सब कुछ बता दिया है, यानी कि ये भी बता दिया है कि इनको हम नहीं बख्शेंगे, नकेल कसी जाएगी।
देखिए नहीं नहीं देखिए वो अब ऐसी व्यवस्था ही विभाग ने लागू कर दी है।
जी।
अब वो ई सबका जो सर्विस बुक होता है ना, ई पास ई सर्विस बुक हो जाएगा और ई शिक्षा कोष में सब लोडेड रहेगा, जिसमें नियुक्ति से लेके परीक्षा से लेकर के सब कुछ, कब ट्रेनिंग लिया रिकॉर्ड रहेगा।
हम्म। जी। हम्म। पूरा रिकॉर्ड मेंटेन होगा।
तो अब तो बात इसी से फर्जीवाड़ा रुक जाएगा।
जी।
अभी क्या हो रहा है, अभी भी देखिए ये शिकायत अभी भी थी कि हमारी नियुक्ति हुई है और हम अपनी जगह हमको तीस हजार मिलता है, हम उसमें किसी और को हेडमास्टर को भी कुछ पैसा दे रहे हैं, प्रभारी को, और वहाँ हमारे बदले को और पढ़ा रहा है, ये सब चीज़ खत्म होगा।
हाँ। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
इसके लिए जो अभी ई सर्विस बुक का जो इंतजाम किया गया है कि सारा रिकॉर्ड उसमें होगा। देखिए एक बात है, कुछ चंद लोग तो सोसाइटी में होंगे ना, कितना आइडियल स्थिति हो, लॉ ब्रेकर जो है ना, सब कानून बना हुआ है।
हम्म। हम्म।
हत्या रोकने का भी 302 कहते हैं, हत्या में क्या है, आजीवन कारावास और मृत्युदंड, दो ही तरह की सजा है, तो भी आए दिन हत्या की घटना होती है।
जी।
तो जो कानून तोड़ने वाला है ना, शिक्षक में भी कुछ भेड़िए जो घुस आए हैं, जिसके चलते संपूर्ण शिक्षक समुदाय की प्रतिष्ठा जाती है, बदनामी होती है।
हम्म। हम्म। जी।
अब वो करे क्या, कुछ लोग तो हर समाज में कुछ इस तरह के घुस जाते हैं।
हम्म।
वो ठीक ही कहा, एक परसेंट ऐसे लोग हैं।
एक परसेंट ऐसे लोग हैं, यानी कि आप ये कह रहे हैं कि लगातार S.Siddharth अब के के पाठक के तमाम आदेशों को पलटते हुए दिखाई दे रहे हैं।
ये पटना चाहिए था, बिल्कुल वो समय की मांग थी।
हम्म। हम्म।
और अब जो वर्ष 2025 तो चुनाव साल में Nitish Kumar को जाना है।
हम्म।
मैं ये हमेशा कहता हूँ कि पाँच लाख से अधिक ये शिक्षक नहीं शिक्षक परिवार हैं, तो वोट देवता को ठीक करना है तो इतनी इस, इस संगठित शिक्षकों का ये संगठित वर्ग और समाज है।
जी।
आप इस पाँच लाख परिवार को जिस दिन आप एंटोगनाइज करके रखिएगा तो आप उसका रिजल्ट क्या होगा।
हम्म।
तो Nitish Kumar को देर से सही अब सूझ आई है कि नहीं।
सूझ आई है कि शिक्षकों से नाराजगी भारी पड़ी है।
हाँ, तो जो S.Siddharth जो कुछ कर रहे हैं वो तो मुख्यमंत्री सचिवालय में उनके विश्वास पात्रों में एक अधिकारी हैं जो आज भी सीएम सचिवालय में हैं।
जी। बिल्कुल।
यहाँ तो अभी भी वो अतिरिक्त दायित्व संभाल रहे हैं, लेकिन जो भी कुछ कर रहे हैं ये मुख्यमंत्री की सोच है। मुख्यमंत्री को पूरा विश्वास में लेकर, हाँ आया मुख्यमंत्री भी चाहते हैं तभी तो ये हो रहा है आज।
कॉन्फिडेंस में लेकर के कर रहे हैं। जी। हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
और शिक्षा मंत्री भी संजोग से अभी जो मुख्यमंत्री चाहते हैं, सुनील कुमार भी उसी ढंग के मिजाज के हैं।
हम्म। बिल्कुल।
आप सेवा निरंतरता की मांग, प्रोन्नति की मांग, सब अब ऐच्छिक तो हो ही रहा है।
या फिर ऐच्छिक स्थानांतरण की मांग।
तो इसीलिए वो सारी मांगे, मैंने एक दिन कहा था कि भाई शिक्षकों की वो अब सारी मांग पूरी ही होने जा रही है, तो पूरी होती दिख रही है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। शिक्षकों की बिल्कुल, बिल्कुल, शिक्षकों की सारी मांगे पूरी होने जा रही हैं और होती हुई दिखाई भी दे रही हैं। तो फिर ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए बिल्कुल ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।